हेलो गुड डीब्निंग टी आल ओफ यू कैसे हो डियर स्टुडेंट्स आई होप आप सभी लोग ठीक हो गई जाज है कि आप सभी विद्यार्तियों ने कल टेस्ट दिया था जिसमें से कुछ इस्टुडेंट ने काफी अच्छा प्रफॉर्मेंस काफी अच्छा लेकिन बहुत से स्टुडेंट जिनका 10 से नीचे मार्क्स आया है मैं उन सभी विद्यार्तियों से यह कहना चाहूंगा कि आप लोग अधिक से अधिक मेहनत कीजिए समय भी अब 20 दिन से कम ही है है ना तो आप लोग को जहां दिक्कत होता है तो आप हमसे पूछिए बट हा राद दिन एक कर दीजिए अब यही 20 दिन तैय करेगा कि आप लोग का भविश्य कैसा रहने वाला है तो चलिए एक बार मैं उन सभी विद्यार्तियों का नाम ले लेना चाहूंगा जिनोंने 1st, 2nd और 3rd पोजिशन्स प्राप्त किये हैं है ना चलिए देखिएगा 1st चलिए अब देखते हैं सेकेंड पोजिशन्स पे कितने स्टुडेंट्स आये हैं तो देखिएगा सेकेंड पोजिशन्स पे तीन स्टुडेंट्स आई हैं पहली है नेहा जिनोंने 15 में से 12 प्राप्त किया है दूसरी स्टुडेंट है प्रिया इनोंने 15 में से 12 प्राप्त किया है तीसरी स्टुडेंट है इनोंने 15 में से 12 प्राप्त किया है तो आप लोगों को भी मेरी तरब से congratulations आप लोगों ने भी test में अच्छा performance दिखाया इसी तरह से आप लोग exams में भी अच्छा कीजिएगा I hope आप लोग इसी तरह से महनत कर रहे हो और इसी तरह से exams में भी अच्छा कीजिएगा चलिए देखते हैं third positions पे कितने students आए हैं तो देखिएगा third positions पे चार students आई हैं पहली है पूजा जिन्होंने 15 में से 11 अंग प्राप्त किया है दूसरी student है इंदू इन्होंने भी 15 में से 11 अंग प्राप्त किया है तीसरी student है काजल रॉय इन्होंने भी 15 में से 11 अंग प्राप्त किया है चोथी student है तमन्ना इन्होंने भ और भी अच्छा कर सके है ना यानि एक्जाम्स में आपको इससे और अच्छा करना है यानि कहने का मतलब आप लोग सही direction में जा रहे हो आप लोग इसी तरह से मेहनत कीजिए अप लोग भी अच्छा कीजिएगा ठीक है मैं यह नहीं बोल रहा हूं कि आप लोग का रिजल्ट खराब है बट आप लोग एवरेज में ही आओगे ठीक है तो आप लोग को और थोड़ा सा महनत करने का जरूरत है जिससे आप एक्जाम्स में अच्छा कर सको ठीक है अब मैं कहना हो सकता है नेक्स्ट टेस्ट में आप लोग का भी नाम आ जाए तो आप लोग टेस्ट जरूर दीजिएगा और यदि आप लोग नए हो नए स्टुडेंट हो पहली बार चैनल पर आया हो और आप भी टेस्ट देना चाहते हो तो आप लोग मुझे डिरेक्टली मेसेज कर सक नेक्स्ट वीडियो में मैं इस पेपर यानि यह जो टेस्ट पेपर था इसका अनलाइसिस करूंगा ठीक है और साथ ही साथ बहुत चीजे एक्स्ट्रा भी बताऊंगा उस पेपर में ठीक है तो आप लोग जरूर देखिएगा चलिए मिलते हैं